UP scholarship की कॉमन प्रॉब्लम की इस नेक्स्ट video में हम बात करेंगे। अगर आपका Income certificate expire हो गया, कास्ट सर्टिफिकेट expire हो गया और आप अपना UP scholarship का फॉर्म Renewal कर रहे हैं तो उसे कैसे change कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको बता दूं, जब आप scholarship का एक फ्रेश यानी कि नया फॉर्म भरते हैं तो उस समय आपकी Income certificate ki details ली जाती है, आपके कास्ट सर्टिफिकेट की details ली जाती है। लेकिन उसके नेक्स्ट ईयर जब आप अपने फॉर्म को Renewal करते हैं तो वहाँ पर ना तो आपके Income certificate ki details ली जाती है और ना ही कोई कास्ट सर्टिफिकेट की details ली जाती है। उसमें थोड़ा बहुत चेंज होता है, जैसे इस साल आपने एडमिशन लिया, उस एडमिशन की डेट और साथ ही यहाँ पर आपने जो गत वर्ष क्लास पास की है उसकी details. तो ये मेनली दो ही चीज़ें Renewal form में आपकी change होती हैं। साथ ही आपका आधार वेरिफिकेशन किया जाता है और मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन, ये तीन चार चीज़ें करके आपका फॉर्म जो है सक्सेसफुली Renewal हो जाता है। अब कुछ बच्चों को ये प्रॉब्लम आती है कि उनका Income certificate जो है आप तीन सालें पूरी हो चुकी हैं, इस साल उनका Income certificate जो है expire हो चुका है। तो मैं यहाँ पर आपको बता दूं, पहले हमारे जो फॉर्म भरे जाते थे UP scholarship के, उनमें पूरी तरीके से जो प्रोसेस थी वो मैनुअल थी, यानी कि आपका Income certificate ki details वहाँ पर फिल तो कर ली जाती थी लेकिन उसका ऑनलाइन सत्यापन नहीं होता था। उसके बाद आपके डॉक्यूमेंट जाते थे तो उनका सत्यापन ऑफलाइन में किया जाता था, उसके बाद आपकी scholarship आती थी। लेकिन आजकल अगर आपको फ्रेश फॉर्म भरेंगे scholarship का तो आपका Income certificate और जो कास्ट सर्टिफिकेट होता है उसका जो सत्यापन है ऑनलाइन ही किया जाता है। आप Income certificate का एप्लीकेशन नंबर और सर्टिफिकेट नंबर डालते हैं, वैसे यहाँ पर आपकी ऑनलाइन details फैच होकर आती है। उसके बाद आपको वेरीफाइड details पर क्लिक करना होता है, उसके बाद ही यहाँ पर आपका Income certificate ऐड होता है। तो ऐसा नहीं है कि आप इसमें गलत details फिल कर दें, गलत details फिल करने पर आपका फॉर्म जो है आगे प्रोसीड ही नहीं होगा। तो UP scholarship me Income certificate लेने का मेन मतलब होता है आपके इनकम को वेरीफाई करना कि आप जो इनकम क्राइटेरिया रखा गया है UP scholarship के लिए वो आप एलिजिबल हैं उसके हिसाब से या नहीं है। तो जब आपने फ्रेश फॉर्म भरा था उसी समय आपने ये वेरीफाई कर दिया था Income certificate को वेरीफाई करके कि हम UP scholarship के लिए एलिजिबल हैं। अब आपका सर्टिफिकेट expire हो गया तो उससे कोई मतलब नहीं है, आप पहले ही UP scholarship को ये बता चुके हैं हम इसके लिए एलिजिबल हैं। तो इसके लिए आपको नया सर्टिफिकेट बदलने की कोई ज़रूरत नहीं है और ना ही आपको इसमें कोई change करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर कई लोग कई तरीके की तिगड़म लगाते रहते हैं, जैसे विकास भवन में जाके change करने की कोशिश करेंगे या फिर अपने कॉलेज में कॉन्टैक्ट करेंगे, लेकिन आपको ऐसा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि यहाँ पर आप एक न्यू Income certificate बनवा लीजिए अगर आपका पुराना वाला expire हो गया है, क्योंकि कई कॉलेज वाले फॉर्म जमा नहीं करते हैं पुराने सर्टिफिकेट के साथ। अब यहाँ पर मेन प्रॉब्लम ये आती है, हमने UP scholarship का फॉर्म तो Renewal कर दिया है और हमारी आय expire हो गई, क्योंकि आय की जो एज होती है वो तीन साल होती है, लेकिन यहाँ पर जाति की कोई एज नहीं होती है, तो जाति की लेकर आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है।
तो अब हमारा Income certificate तीन साल पूरी हो चुकी है, लेकिन हमने अपना फॉर्म Renewal भी कर दिया है। जब हम अपना फॉर्म कॉलेज में जमा करने जाते हैं तो वहाँ पर हमें अपना जो पुराना वाला सर्टिफिकेट है उसको जमा करना है, उसकी फ़ोटो स्टेट लगाकर, या फिर अपना नया सर्टिफिकेट लगाना है। तो यहाँ पर जो आपके UP scholarship के फॉर्म में डिटेल्स भरी गई है, जिस Income certificate की, सेम Income certificate को आपको कॉलेज में जमा करना है। लेकिन यहाँ पर कई बार कॉलेज वाले मना करते हैं, ये सर्टिफिकेट expire हो गया, इनसे जमा नहीं करेंगे। तो ऐसे में आप न्यू सर्टिफिकेट भी लगा सकते हैं। लेकिन Renewal में Income certificate से रिलेटेड अगर आपकी लास्ट ईयर scholarship आई है तो इस साल आपको कोई दिक्कत होने वाली नहीं है, आप इस चीज़ से निश्चिंत रहिए। बाकी आप अपनी UP scholarship का समय समय पर स्टेटस चेक करते रहिए, कुछ भी ऑब्जेक्शन आता है तो उसे आप करेक्शन डेट में सही करा सकते हैं। तो I hope अब आप अच्छे से समझ गए होंगे ये Income certificate और कास्ट सर्टिफिकेट की details correction होनी है या नहीं होनी है और क्यों नहीं होनी है। इस video में फिलहाल इतना ही। I hope आपको video में बताई हुई जानकारी पूरी अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आपको video पसंद आई हो तो video को लाइक करें। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।